देख सकते हैं तीन सौ तीन सौ वाट, चार सौ सात, चार सौ पचपन हो गया है, पाँच सौ पकड़ लिया है, तो छः सौ पाँच। तो दोस्तों गर्मी बहुत बढ़ चुका है, देख सकते हैं यहाँ पर टेम्परेचर ऑलरेडी थर्टी सेवन आ चुका है। तो मेरे जो ये घर है देख सकते हैं एल जी का एसी है, एक ton AC, five star AC. तो इस भी अगर आप आपके एसी को एक घंटा चलाते हैं तो कितना बिजली की लागत होती है। इस 37 डिग्री टेम्परेचर में अभी 12 बज चुका है, बारह बज के एक बजने वाला है। तो इस गर्मी में एक घंटा अगर आप आपका L G five star A C forty percent economy mode में अगर चलवाते हैं तो कितना बिजली की लागत होती है, यही मैं आपको दिखाऊंगा। दोस्तों एसी चलाने की फर्स्ट टाइम में बहुत ही इलेक्ट्रिक कंजम्पशन होती है, क्योंकि ये जो घर है तो मैंने पहले आया हूँ, अभी आया हूँ, तो घर बहुत गर्म है। आप देख सकते हैं इस रूम पे जो टेम्परेचर है थर्टी फोर डिग्री है, तो मगर यहाँ पर देख सकते हैं रोशनी है, इस तरफ देख सकते हैं थर्टी एट है। और ये जो बाहर है, बाहर का टेम्परेचर आप देख सकते हैं फिफ्टी थ्री तक है। जो बाहर जो सनलाइट है उसमें टेम्परेचर आप देख सकते हैं फिफ्टी थ्री तक चला गया है। तो बहुत ही टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, मगर छत पे देख सकते हैं थर्टी फाइव है। तो मोटा मोटी जो इस घर का टेम्परेचर है थर्टी फोर थर्टी फाइव है, मगर बाहर से ये जो रोशनी आ रहा है यहाँ से ज़्यादा आ रहा है। और ये जो यहाँ पर है थर्टी फाइव और इस तरफ जो है देख सकते हैं फोर्टी है। तो इसको मैं अभी ऑन करूँगा और ऑन करके एक घंटा चलाऊँगा और 40 परसेंट मोड में चलाऊंगा। दोस्तों एसी का जो एसी का जो इलेक्ट्रिक कंजम्पशन है तो पहले तो बहुत इलेक्ट्रिक लगता है, मगर आपका जब टेम्परेचर स्टेबल हो जाता है तब वो इलेक्ट्रिक कंजम्पशन कम हो जाता है। मगर मैं आपको देखूंगा फर्स्ट वन आवर में कितना लगता है। यही सारा रात अगर आप एसी चलाएंगे तो इतना इलेक्ट्रिक नहीं लगता, क्योंकि जब आप घर आपका घर ठंडा हो जाएगा तब आपका एसी का जो हाँ कंप्रेसर है वो बंद हो जाएगा और बहुत ही स्लो चलेगा, तब इलेक्ट्रिक कम होगा। तो चलिए देखते हैं कितना लगता है। तो दोस्तों इलेक्ट्रिक कंजम्पशन कैलकुलेशन के लिए मेरा जो ये जो डिवाइस लगवाया है विप्रो का स्मार्ट प्लग है, वहाँ पर लगवाया गया है। तो इसमें मैं जब घर के किसी भी कोने में इसको ऑन कर सकता हूँ, ऑफ कर सकता हूँ और कितना इलेक्ट्रिक कंजम्पशन हो रहा है वो मैं ट्रैक कर सकता हूँ। तो देख सकते हैं इसको मैं ऑन करता हूँ तो वहाँ पर आवाज़ आता है, देखेंगे ये मैंने ऑफ कर दिया वो ऑफ हो गया, और ये देखिए मैंने ऑन किया और वो ऑन हो गया। तो ऐसा ही चीज़ है। तो ऑन होने के बाद एक आवाज़ आता है जी, और यहाँ पर मैं आपका इलेक्ट्रिक कंजम्पशन जो है वो मैं ट्रैक कर सकता हूँ। तो जब स्टैंड बाई मोड में रहता है देख सकते हैं फोर पॉइंट थ्री वाट का इलेक्ट्रिक ये कंजम करता है। और मेरा पिछले महीने कितना कितना पिछले साल भी मेरा कितना इलेक्ट्रिक कंजम्पशन हुआ है सारे डेटा मेरे पास है। और ये देख सकते हैं अप्रैल महीने में मैं कि, कौन से दिन में कितना इलेक्ट्रिक कंजम्पशन किया है वो मेरा है। इस घर में मैं ज़्यादा इलेक्ट्रिक हूँ क्योंकि मेरा ये ऑफिस है, यहाँ पर मैं जब भी मैं यूट्यूब के वीडियो करता हूँ तभी मैं एसी को चलाता हूँ। कब बहुत गर्मी है तभी चलाता हूँ, मगर अभी गर्मी पड़ना शुरू कर दिया है तो रात में भी चलाना पड़ेगा। तो चलिए इस और आपको दिखाते हैं कि कितना इलेक्ट्रिक कंजम्पशन होता है। ये तो ये मेरा रिमोट है, इसको हम ऑन करते हैं। देख सकते हैं मैंने ऑन किया कर दिया है। और ये अपना फोर्टी परसेंट देख सकते हैं, फोर्टी परसेंट जो इकोनॉमी मोड में है उस मोड में है। फैन स्पीड में थोड़ा ज़्यादा कर देता हूँ, हाई कर देता हूँ, जिसमें जल्दी ठंडा होगा। एफ फाइव है, इसका मतलब फैन स्पीड सबसे हाई पर है, हाईएस्ट मोड में है और फोर्टी परसेंट इलेक्ट्रिक कंजम्पशन में है। जब भी ये फोर्टी परसेंट आता है, देख सकते हैं फोर फोर वाट से बढ़ के ये ट्वेंटी वाट हो गया है। आप देख सकेंगे धीरे धीरे इसका वाट बढ़ता है, नाइन्टी फाइव वाट हो गया है, देख सकते हैं नाइन्टी फाइव वाट हो रहा है। और धीरे धीरे इसको ये बढ़ेगा, धीरे धीरे बढ़ेगा। तो ये नहीं है कि आप एसी चलाएंगे धड़ाक से बहुत सारा इलेक्ट्रिक कंजम्पशन हो जाएगा और आपका पावर कट के प्रॉब्लम हो सकता है। ये धीरे धीरे देख सकते हैं दो सौ तीन सौ हो गया है, देख सकते हैं तीन सौ, तीन सौ वाट, चार सौ सात, चार सौ पचपन हो गया है, पाँच सौ पकड़ लिया है, तो छः सौ, पाँच सौ, फाइव नाइन्टी सिक्स पकड़ लिया है, छः सौ पकड़ लिया है। देख सकते हैं ये छः सौ वाट में एक हो रहा है, छः सौ सोलह, छः सौ सोलह। ये फोर्टी परसेंट मोड पे है, इकोनॉमी मोड में है। जो कंप्रेसर है वो इकोनॉमी मोड में ही इसको घर को ठंडा करेगा। और देख सकते हैं ये जो हवा है ऊपर नीचे हो रहा है, तो ब्लोअर भी ऑन है। आ, अब देख सकते हैं तो सिक्सटी में ये सिक्स हंड्रेड जो है छः सौ वाट में स्टेबल हो गया है। आ, इस वाट में ये शायद जब तक ये टेम्परेचर नहीं मिलता है, ये टेम्परेचर कूल नहीं हो जाता, तब तक ऐसी वाट रहेगा, फिर उसके बाद कम होते होते दो सौ हो जाएगा। तो अब मैं ये जो खिड़की है बंद कर देता हूँ। वीडियो करने के लिए मैंने खिड़की और ये जो पर्दा है वो ऑफ कर देता हूँ क्योंकि ठंडा होगा घर इसमें। तो चलिए ये भी ऑफ कर देते हैं, ये ऑफ कर दिया। अब जो इससे क्या होगा कि घर जल्दी से ठंडा होगा। अब ये देख सकते हैं ये धीरे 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 कम हो रहा है। फाइव सेवेंटी, फाइव थर्टी सेवन, ओहो, तो देख सकते हैं साढ़े पाँच सौ वाट के करीब ये इलेक्ट्रिक आ रहा है, पाँच सौ बासठ, पाँच सौ बासठ। और ये देख सकते हैं फोर्टी परसेंट मोड पे है और बहुत ही ठंडा कूल वो एयर आ रहा है यहाँ से। और ये देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों अब जो टेम्परेचर, अब जो इलेक्ट्रिक ले रहा है फाइव सिक्सटी सेवन है और साढ़े पाँच सौ वाट में ही स्टेबल है। तो दोस्तों देख सकते हैं ये फाइव ट्वेंटी फोर हो गया, साढ़े पाँच सौ वाट से कम होके पाँच सौ चौबीस, पाँच सौ तेईस वाट पे ये चल रहा है। और टाइम आप देख सकते हैं ये डेढ़ बजे है, डेढ़ बजे में मैंने वन थर्टी पे मैंने स्टार्ट किया था। ये देख सकते हैं टाइम ये देख सकते हैं टाइम। तो ढाई बजे के करीब मैं इसको ऑफ करूँगा और आपको दिखाऊंगा कि कितना इलेक्ट्रिक का कंजम्पशन होता है, क्योंकि दोस्तों अभी टेम्परेचर बहुत हाई है घर का, देख सकते हैं। आपको टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर इसमें क्लिक करेंगे तो 34 था, अब 32 हुआ है, दो डिग्री इसने डिक्रीज़ कर दिया है। तो इसमें 26 होने में बहुत अभी तक छः डिग्री टेम्परेचर इसको कम करना पड़ेगा, तो इसके लिए बहुत ही इलेक्ट्रिक कंजप्शन होगा। जब ये 26 पे आ जाएगा तब ये और भी कम हो जाएगा, तो देखेंगे कि तब ये दो सौ ढाई सौ में, तब दो, दो सौ या ढाई सौ वाट में ये चला जाता है। बहुत ही इकोनॉमिक मोड है। एसी बहुत ही, ये जो एलजी का 5 star AC बहुत ही इलेक्ट्रिक कम लेता है। तो ये थोड़ा अंधेरा हो गया है, तो एक लाइट में जलाओ कि ना जलाओ, क्योंकि लाइट में थोड़ा गर्मी बढ़ता है तो उसमें और भी एसी में इलेक्ट्रिक लगता ज़्यादा लगता है, इसीलिए मैं लाइट में नहीं जला रहा हूँ, क्योंकि आपको जो डेटा है वही अब मेन है, इसका वीडियो का क्वालिटी नहीं। तो आपको दिखाती हूँ। तो अभी यहाँ पर बेड पे देख सकते हैं, क्योंकि 28, क्योंकि यहाँ से हवा आ रहा है, देख सकते हैं जहाँ पर हवा आते हैं, जहाँ से आ रहा है ब्लोअर से, देख सकते हो वहाँ पर बहुत ही कम है, 24, 21 है, मगर यह जो बाहर है, बाहर 32 है, क्योंकि जहाँ से हवा आ रहा है वहाँ पर 20, 18 या 20 वाट है। तो ये इससे आपको पता चल रहा है, चल जाएगा, क्योंकि देख सकते हैं यहाँ पर, यहाँ से अंदर से मैं अगर दे दूँ, देख सकते हैं 19 डिग्री है, मगर ये जो घर में जो डिस्ट्रीब्यूट होता है तो तब ये 32 डिग्री है, ऐसा ही होता है। तो ये जो अंदर से ठंडा हवा आ रहा है वो पूरा घर को ठंडा करेगा और गर्म हवा को निकाल देगा। तो चलिए देखते हैं एक घंटे के अंदर इसका कितना टेम्परेचर होता है और कितना इलेक्ट्रिक का कंजम्पशन लगता है। तो दोस्तों एक बज के अड़तीस मिनट हुआ है और आप देख सकते हैं ये जो इलेक्ट्रिक है और भी कम हो रहा है, 436 वाट, तो 500 से नीचे जा रहा है, धीरे धीरे ये नीचे जा रहा है, क्योंकि फ़ैन का ब्लोअर में मैंने स्पीड में कर दिया है, तो जल्दी से ये रूम का टेम्परेचर को पकड़ रहा है और घर को ठंडा कर रहा है। तो देखते हैं और कितना कम होता है, क्या ये 200 के करीब आ जाएगा ठंडा होने के बाद। और तो और ये जब पूरा फैन से ब्लोअर चलता है तो सिर्फ 15 वाट की बिजली की लागत होता है। जब ये पूरा टेम्परेचर हो जाता है और उससे भी एक डिग्री कम, जितना मैं आपने सेट किया है उसके एक डिग्री कम हो जाएगा, तब यह पूरा जो कंप्रेसर बंद कर देगा। और बंद करने के बाद इस इसे 15 वाट में आपका अपना जो ब्लोअर है वो पंखा है वो चलाएगा, उसमें भी घर ठंडा होता है, ठंडा रहता है। कुछ देर के बाद जब टेम्परेचर बढ़ेगा वो तब ये धीरे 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 करके आपका अपना कंप्रेसर ऑन करेगा और रूम का टेम्परेचर को मेंटेन रखेगा।
तो दोस्तों टाइम एक बज के फोर्टी टू मिनट हुआ है और देख सकते हैं तो इलेक्ट्रिक कंजप्शन कम होके थ्री थर्टी टू हो गया है, तीन सौ बत्तीस वाट में ये चल रहा है। तो पंद्रह मिनट के अंदर बहुत ही टेम्परेचर कम हो गया है और इलेक्ट्रिक भी कंजप्शन भी कम हो चुका है। देख सकते हैं तीन सौ इक्कीस हो रहा है, धीरे धीरे कम हो रहा है, धीरे धीरे और भी कम हो जाएगा। आपको मैं अपडेट देता रहूँगा। तो दोस्तों आधा घंटा हो चुका है, देख सकते हैं दो बज के चार मिनट हुआ है। तो आधे घंटे के बाद ये देख सकते हैं इलेक्ट्रिक कंजम्पशन बहुत ही कम हो चुका है। तो थ्री सिक्सटीन वाट करके ये इलेक्ट्रिक कंज्यूम करता है। तो देख सकते हैं तीन सौ सोलह करके ये इलेक्ट्रिक ले रहा है। और अब टेम्परेचर देखेंगे, आ, ये अट्ठाईस हो चुका है। तो आधे घंटे में बहुत ही कम हो गया है, चौंतीस था तो छः डिग्री ऑलरेडी कम हो चुका है। तो मैंने छब्बीस सेट कर रखा है, और भी दो डिग्री कम होगा और उसके बाद ये स्टेबल हो जाएगा। तो दोस्तों देख सकते हैं एक घंटा कंप्लीट हो चुका है, आ, दो बज के बत्तीस मिनट हुआ है। और अभी एक घंटे में ये जो करंट लगा है ये लगा है तीन सौ वाट, तीन सौ वाट ये राउंड फिगर में आता है। तो कुछ देर पहले ही दस मिनट पहले ही दो सौ वाट था, अब तीन सौ वाट हुआ है। तो करीबन देख सकते हैं तीन सौ की तीन सौ बीस तीस वाट हुआ है, चार सौ अभी तक नहीं हुआ, तीन सौ वाट हुआ है। और अब करंट जो है वो तीन सौ बाईस वाट में ही अटका हुआ है, क्योंकि बहुत टाइम से ही ये तीन सौ, तीन सौ बाईस के बाईस, तीन सौ बीस या तीस में ही अटका हुआ है, इससे कम नहीं हो पा रहा है। क्योंकि आप देख सकते हैं बाहर जो टेम्परेचर है, आप यहाँ से ही देख सकते हैं टेम्परेचर थर्टी सिक्स डिग्री है। और देख सकते हैं ये देखिए टेम्परेचर अभी थर्टी सिक्स डिग्री है, ये आपको दिखा रहा हूँ, ये लाइव ऑनलाइन में है, ढाई बजे है और सबसे तेज टाइम अभी है जो अब है थर्टी सिक्स डिग्री है, हाईएस्ट टेम्परेचर है का तीन बजे साढ़े तीन बजे तक हाईएस्ट ही है, थर्टी सिक्स डिग्री है। और अभी जो टेम्परेचर है इसमें ये देख सकते हैं, आपको दिखा रही हूँ, रूम टेम्परेचर ये सत्ताईस, हाँ सत्ताईस, तो करीबन दस डिग्री ये नीचे आ गया है टेम्परेचर। इसको मेंटेन करने के लिए तो ये स्टेबल है, मेंटेन करने के अभी तक स्टेबल नहीं हुआ था, सत्ताईस डिग्री हुआ है, दस डिग्री छब्बीस में दिया हुआ है, तो दस डिग्री कम हो चुका है टेम्परेचर। इसीलिए मेंटेन करने की ये तीन सौ तीस वाट इसके करीब है, क्योंकि घर में एक मैं एक आदमी है, मैं हूँ, और बाहर से जो टेम्परेचर है और ये जो वॉल है बहुत ही पतला वॉल है, तो इससे गर्मी बहुत होता है, तो हीट हो रहा है। देख सकते हो वहाँ पर रोशनी आ रहा है, तो वो रोशनी का टेम्परेचर जो है वो जो ये इसका टेम्परेचर बढ़ा रहा है और इसको मेंटेन करने के लिए ये तीन सौ चौबीस, तीन सौ पच्चीस इस वाट में ही है। नहीं तो रात में अगर ये एग्ज़ाम किया जाता तो ये बहुत ही कम हो जाता, दो सौ के करीब, ढाई सौ के करीब मैं देखा हूँ जो स्टेबल होता है तब हो जाता है। तो फिर भी ये बहुत ही इकोनॉमी है, देख सकते हैं एक घंटे में तीन सौ वाट ही करंट लगा है, तो ये देख सकते हैं।
या और ये देख सकते हैं, तो यही है। और कौन से दिन पर कितना करंट लगता है इससे आपको पता चलता है। देख सकते हैं ये जो पूरा ग्राफ है, तो इस ग्राफ में भी आपको मालूम पड़ जाएगा। तो मैं डिस्क्रिप्शन में मैं आपको लिंक दे दूंगा। ये जो स्मार्ट प्लग है, विप्रो का स्मार्ट प्लग, बहुत ही काम की चीज़ है। ये इसका पैकेट है दोस्तों, Wipro smart plug. मैं भी इसे ऑनलाइन से ही ख़रीदा हूँ। तो इसे ख़रीदे हुए प्राय दो साल के करीब हो चुका है, डेढ़ दो साल हो गया है, इसलिए पैकेट थोड़ा पुराना हो गया बहुत, मगर बहुत ही काम का है। सात आठ सौ रुपये लगता है। आपको मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। दूसरे कंपनी का भी मिलता है, वो भी मैं लिंक दे दूंगा, मगर विप्रो वाला बहुत ही पुराना है। और अभी भी देख सकते हैं एक घंटा हो चुका है, दो बज के पैंतीस मिनट है और तीन सौ उनतीस पे ही ये अटका हुआ है। अभी ढाई बजा हुआ है। जब तक ये शाम नहीं होगा कि तीन या चार नहीं बजेगा, तब तक ये इसको मेंटेन करने के लिए बहुत ही कष्ट करना पड़ रहा है एसी को, इसलिए ऐसे ही टेम्परेचर रहेगा, मगर धीरे धीरे कम हो जाएगा। और मैं आ, जो लोग मैं बता देता हूँ बहुत ही कम टेम्परेचर एसी को रखते हैं, थोड़ा लाइट देता हूँ तो बहुत ही कम रखता है, बीस या इक्कीस रखता है, मत कीजिए, क्योंकि इसमें एसी को आपके बाहर अगर छत्तीस या फोर्टी के करीब है और आप घर आप उसको ट्वेंटी करने के लिए दे रहे हैं तो उसको ट्वेंटी ट्वेंटी डिग्री कम करना पड़ेगा। इसके लिए एसी को बहुत ही कष्ट करना पड़ेगा, बहुत ही इसको इलेक्ट्रिक भी बहुत लगेगा, कंप्रेसर के ऊपर भी बहुत लोड लगेगा और आपके हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं है, क्योंकि घर से तो आप बाहर जाएंगे ही, हम ऑफिस जाते हैं, बाहर जाते हैं, तो जब उतने टेम्परेचर से आप नीचे आएंगे ना, जब बीस डिग्री ठंडे चिल ठंडे में आप है एसी से, एसी से जब भी बाहर जाएंगे तब पैंतीस छत्तीस घर के अंदर बाहर ऐसा टेम्परेचर रहेगा ना, तो आपका बॉडी इसको इसको कैलकुलेट नहीं कर पाएगा और इससे आपका सर्दी जुकाम ज़्यादा होने की चांस है। इसलिए आप घर में रहेंगे छब्बीस छब्बीस सत्ताईस ऐसे चौबीस से ज़्यादा ही रखिए, पच्चीस छब्बीस रखिए। मैं तो रात में भी सत्ताईस अट्ठाईस देता हूँ और एक पंखा चला देता हूँ, तो एकदम घर वाला टेम्परेचर रहता है, तो ठीक रहता है। तो दोस्तों इस वीडियो में आपने देखा कि LG का one ton five star AC एक घंटे में कितना करंट लगता है, 40% economy mode में लगता है कितना करंट। इसके बाद अगर आपका इस वीडियो में इंटरेस्ट है तो कमेंट कीजिए, तो इसके बाद मैं पूरा रात जो है, रात पे पूरा रात में कितना लगता है वो भी वीडियो करके दिखाऊंगा। और इसके बाद इसका जो और सारे मोड है, 40% economy mode, इसके बाद 60% इकोनॉमी और 80% इकोनॉमी और फुल मोड है, जो फुल मोड इसका मतलब एसी अपना फुल लोड में चलता है तब कितना करंट लगता है। कौन सी वाला वीडियो आपको चाहिए तो आप कमेंट कीजिए, मैं वो वाला वीडियो जल्दी से जल्दी आपको ला के दूंगा, क्योंकि बहुत गर्मी पड़ चुका है। एसी की वीडियो लगातार आता रहेगा और अच्छा एसी जो बेस्ट एसी है उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाके इजीली खरीद सकते हैं।